22-23 साल का लड़का था बड़ा चुल बूला था मैं उस समय एकदम से शॉक हो गया कि I was 96 kg कुछ सेकिंड के लिए तो मेरे दिमाग में एकदम से अंधेरा चागया और वो बात मेरे को पिंच कर गई कि एर एक स्टेज पर किसी ने मुझे आके चैलेंज कर दिया वो लाइफ मे में बहुत सारी इंजिरी होने वाली है शुरुआत में ना कभी भी एकदम से आपको रिजल्ट नहीं मिलते अब यहां से मेरी कॉंशियस नहीं सौर ज्यादा बढ़ भी पहला ही पुश अप मैंने लगाया तो बॉड़ी वेट इतना था कि मैं उसको लेकर ऊपर ही नहीं आ आपको एक लाइफ का नया टर्निंग पॉइंट दे सकता है और अब प्रॉब्लम शुरूई यहां से तो आज मैं आपको अपनी लाइफ की एक ऐसे इंसिदेंट की बारे में बता रहा हूं जिसने मेरी लाइफ को बदल कर रख दिया प्रोग्रेस की चाहत में हम कई बार इ जा रहे थे तो अपनी फेटनेस के ओपर मेरा कोई ध्यान नहीं था मतलब कुछ ठीक चलता जा रहा था मुझेने कभी अपनी फेटनेस में अपने आपको ट्रांस्वार्म करना है तो एक बार मेरा ट्रेनिंग प्रोग्राम एक कंपनी में हुआ वो सेल्स को लेकर मेरा प्र कि सर आप आपको पता है हमारी कंपनी के प्रोडक्ट्स के हैं मैंने का मुझे पता है कंपनी के फिटनस के प्रोडक्ट्स हैं और आप हमें क्या ट्रेनिंग देने आए हैं मैंने का मैं आपको सेल्स की ट्रेनिंग देने आए हूं आप बूस्ट करने आए कि हम सेल ऐसे बढ कड़ेगी हमारे बहुत सारे जो वो खुदी फिट नहीं है तो कई बार जो उनके क्लाइंस होते हैं उनको बोल देते हैं कि यार आप क्यों निखाते हैं अपने कंपनी के प्रोड़क्ट तो मैं कहा ही बिल्कुल ठीक बात है तो उनका सर आप भी तो हमारी कंपनी में सेल्स की ट्रेनिंग दिने आया हूं तो उस बच्चे ने कहा कि ठीक एक मिनट एक मिनट रुकिए वह भाग के स्टेज पर आया एक वेट मशीन लाया उसने वेट मशीन रखी और का सर आप अपना वेट कर लेते हैं मैं जैसी वेट मशीन पर चड़ा आपका वजन है आप हमें बता नहीं कि एक साल में सेल्स को ऐसे बढ़ाएं मैं आपसे पूछता हूं क्या एक साल में आपना वेट कम कर सकते हैं तो कुछ सेकिंड के लिए तो मेरे दिमाग में एक दम से अंधेरा चा गया और मुझे लगा यार यह क्या मतलब मैं किसी को बुस्ट करने हैं वो खुद उल कि एक साल बात जब मैं आपके कंपनी में आऊँगा तो आई विल भी फिट और वो बात मेरे को पिंच कर गई कि एक स्टेज पर किसी ने मुझे आके चैलेंज कर दिया और वो चैलेंज मैंने एकसेप्ट भी कर लिया और मुझे वो चीज हासिल करनी है अब प्रॉब्लम श की तरह से पैर रोच गए मेरे लगने दर दो गये मेरी कमर में दर दो गया हलकलका मुझे फिवर आगया मैं दॉक्टर के पास गया तो डॉक्टर कोर सबीकरैंज कर लिए मनका नहीं बहुत की मैं तो सिर्फ 100 200 मिटर कशना सुब्लम पगया तो मुजे लगा कि इर म्मको सब इस ऐच पर आ गया हूं जहां पर लाइफ को ट्रांसफॉर्म नहीं किया सकता और फिर दो-तिन दिन का मैंने रिलाक्स किया और उसके बाद मैं एक्साइज करना शुरू किया जब मैं वॉक पर जाता था तो शिरुवात में 10 मीटर 20 मीटर 50 मीटर तक मैं सब्सक्रा को लाइक में बहुत सारी इंजिरी होने वाली हैं शिरूवात में ना कभी भी एकदम से ऐसे रिजयर्फ नहीं मिलते है और मेरे साथ भी भी वहाट करता जा रहा था लेकिन को STEPHEN RIो एकम्ह coined दो मेहिना तीन मेहिना लेकिन मैंने सोच लिया था कि अगर थोड़ा सा और स्मार्ट लियम प्ले करें तो शायद अच्छा रिजल्ट आ सकता है मैं एक जिम कोच से बात की अपनी डाइट के बात की सब चीजों को समझा उसने ऐस पर एज एज पर बाड़ी स्ट्रक्चर फैट परसेंटेज सारी चीजे चेक की और मेरे को एक अच पुश अप मैंने लगाया तो बॉड़ी वेट इतना था कि मैं उसको लेकर ऊपर ही नहीं आपाया जना इगाट शॉक्ट कि नाओ आई हैट चेंज माई लाइफ और फिर मैंने रेगुलर प्रैक्टिस करना शुरू किया पुश अप लगाना शुरू किया पहले शुरू आ आपको तुरंट नहीं मिलता और फिर मेरा बॉड़ी वेट इसे घटने लगा क्योंकि मैंने डाइट को मेंटें करना शुरू कर दिया मैंने अपने पॉजिटिव माइंट सेट के साथ कॉंशियसनेस बढ़ा ली कि नहीं मुझे अपने आपको फिट करना है और एक दिन ऐस चल रहा कि आप वो बोल रहे होते हैं तो मैं ऐसे मतलब पेट था मेरा 46 इंजिस की कमर थी वो 42 के असपास आ गई तो मैं बोल रहा था कि 6-pack abs 6-pack abs जैसे करके मतलब जैसे आप बॉड़ी बिल्डर को देखते हैं आप इतने अच्छे-च्छे पोस्टर देखते हैं उनसे इ जाट था वो जाट मेरे पास आया मैश्वरी जी क्या कर रहे हो नहीं कुछ नहीं कर रहा हूं थोड़ा बहुत वेट कम हो गया है तो वह जाट बड़ी तेजी से हसा दूसरे दोस्त के आत मार के बुला बहे एक बात है यह मैश्वरी जोस्त अगणा है पर अगले साल में भ 18 से पहले मतलब लगबग 85-90 डेज का चैलेंज था यह मैंने का मैं 6-pack बनाऊंगा और फिर मैंने उस जर्नी में जो भी मेरको नॉलेज चाहिए थी मैंने बुक्स पड़ी मैंने बहुत सारे कोचिस से मिला ट्रेनर से मिला डाइट शीडियूल बनाया रूटीन एक्सरसाइ में अपना 6-pack आप की जर्नी को अचीव करते हैं इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब मैंने शुरू किया था तो मेरा बॉड़ी वेट 96 kg था और मेरे लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था कि मुझे एक साल में केवल ट्रांसफॉर्म होना है और यहां तो चैलेंज 6-pack 46-47 इंचिस था मैं उसको रिड्यूस करके 29 इंचिस तक लेकर आया यहां तीन बाते बहुत इंपॉर्टेंट जो आपको समझनी है किसी भी चीज को अगर आप लाइफ में शिदत से चाहते हैं तो उसको पाने की जो चाहत होती है वही आपको एक मजबूत विल देती है और लेकिन मेरे पास स्किल नहीं थी अगर मजबूत विल है तो स्किल को डेवलेप किया जा सकता है और जब आप स्किल डेवलेप कर लेते हैं तो उसके बाद जो इंपॉर्टेंट चीज होती है स्ट्रेडिजी रणनीती और एक रणनीती से आपको रिजल्ट नहीं मिलता आप लगातार रणनीती चेंज करते हैं एक ना एक दिन आपके हाथ में वो रणनीती आती है जो आपको उस बुलनी तक पहुंचाती है जिस पर आप पहुंचना चाहते है और फाइनली मैंने सिक्स पैक अचीव किया मैंने अपनी लाइफ का वो टार्गेट कंप्लीट किया और वहां से मेरे लाइफ एक तरह से ट्रांस्फॉर्म हो गई क्योंकि जिस पर मैं पहुंच रहा था उस पर बहुत सारी एज बेजड प्रॉब्लम्स आना शुरू होने वाली थी जैसे हाई बीपी है लो बीपी है या शुगर है या मतलब बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम है जै को पूरी शिदत से उस चीज़ को पाने की चाहत में अपने आपको ज्योग दो आप हर चीज़ को पाने की चाहत में अपने आपको जोग दो आप हर चीज़ हासिल कर पाएंगे मैं तो के वले ही काऊंगा विजन बनाएं उस विजन में उस विजन को पाने के लिए निरंतर प्रयास करें सफल ताफ के कदम चुमेंगी स्वस्त रहें मस्त रहें मैं डॉक्टर अमित्माईश्वरी आपके सुनरे वविश्य की काम ना करता हूँ जै हिंद जै भारत